हेलो एवरीवन, आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ Meerut Ka Desi Tadka में। आज बनाने वाले हैं सब्जियों का बहुत ही स्वादिष्ट अचार। इस अचार को इस तरीके से बनाएँगे, यदि आपके घर में धूप नहीं आती है तब भी इसे आप पाँच से छः महीने स्टोर करके रख सकते हैं। आप पूरे साल भी स्टोर करके रख सकते हैं, लेकिन सब्जियों का अचार है तो इससे ज़्यादा पाँच से छः महीने आपको स्वाद ही नहीं आएगा। तो चलिए बना लेते हैं। तो इसे बनाने के लिए एक बड़े साइज़ की मैंने गोभी ली है, शलजम ली है और आधा किलो के करीब गाजर ली है। जितनी आपको डालना हो उस हिसाब से आप सब्जियाँ ले लीजिएगा। यहाँ गाजर को मैंने छील के यहाँ धो के सबको कपड़े से पोंछ लिया है। इसमें बस आपको पानी नहीं होना चाहिए। धोने के बाद अच्छे से आप उसको कपड़े से पोंछ लीजिएगा और जो भी साइज़ अचार का चाहिए उस साइज़ के आपको पीस काटने हैं। शलजम को आप चाहो तो छील भी सकते हैं, बिना छिले हुए भी इसका अचार डाला जा सकता है। मैं फ़िलहाल इसे बिना छिले ही बनाती हूँ जब भी शलजम का अचार बनाती हूँ। और गाजर में यदि बीच वाला पार्ट, जो पीले वाला पार्ट होता है, बहुत ज़्यादा मोटा है तो उसे निकाल देते हैं। आप इसे गोल गोल चंदे भी काट सकते हैं, जो भी आपको पसंद हो उसके अकॉर्डिंग आप कर लीजिएगा। गोभी के भी पीस कर लेते हैं, जितने छोटे बड़े आपको चाहिए उसके अकॉर्डिंग पीस कर लेते हैं। तो सारी सब्जियाँ मैं पहले काट लेती हूँ, फिर आगे का प्रोसीजर करते हैं। इसमें आप हरी मिर्च भी ऐड कर सकते हैं। मैंने यहाँ छः से सात फिलहाल हरी मिर्च ली है। इसमें ऐड करेंगे स्वाद अनुसार नमक और नमक डाल के इसे अच्छे से मिक्स करके एक घंटे के लिए रेस्ट पे छोड़ देंगे ताकि इसका पानी अलग हो जाए। इस प्रोसीजर से आप अचार डालेंगे, आपका अचार ख़राब भी नहीं होगा और स्वादिष्ट भी बहुत बनेगा। और इसमें मेन है आपको धूप की टेंशन नहीं है, यदि घर में धूप नहीं है तो आप इस अचार को आसानी से बना के डाल सकते हैं। तो इसे अच्छे से नमक को मिक्स करने के बाद इसे ढक के एक घंटे के लिए साइड में रख देती हूँ। और एक घंटे के बाद किसी भी छलनी में इस पूरे सब्जियों को अलग कर लेते हैं। नीचे कोई भी बर्तन लगा के ऊपर से छलनी रखिएगा और ये सारी सब्जियाँ हैं इसमें ट्रांसफर कर लेते हैं ताकि इसमें जो पानी निकलेगा वो सारा अलग हो जाए। यदि इस प्रोसीजर को आप नहीं करोगे तो एक्स्ट्रा पानी इसका निकलेगा नहीं। यदि बिना पानी इस तरीके से निकलाए अचार डालोगे तो अचार बहुत जल्दी ख़राब हो जाएगा। या तो आप धूप लगाइएगा या इस तरीके से पानी को अलग कर दीजिएगा तो आपका अचार बिल्कुल फर्स्ट क्लास से तैयार होगा। यहाँ आधी कटोरी के करीब सरसों का तेल गरम करने के लिए रख दिया है। दो चम्मच सौंफ, दो चम्मच ली है राई, आधा चम्मच जीरा लिया है, इसे पीस लेते हैं। और यहाँ मोटा मिर्च लिया है, यदि पिसा हुआ मिर्च आप ऐड करना चाहो तो पिसा हुआ मिर्च भी आप ऐड कर सकते हैं। इन सभी को दरदरा पीस लेते हैं, बहुत ज़्यादा महीन नहीं पीसना है, थोड़ा मोटा ही पीसना है। और इसमें ऐड करना है हल्दी पाउडर, थोड़ी ली है मैंने कश्मीरी लाल मिर्च। सभी को तेल नीचे उतार लेते हैं। तेल में अच्छे से धुआँ आ जाना चाहिए, उसके बाद हमें मसाले ऐड करने हैं।
और इसे मिक्स करते हुए जो सब्जियाँ हैं उसके ऊपर ट्रांसफ़र कर लेते हैं। आप देख सकते हो कितना सारा पानी इसमें निकला हुआ है। तो इसे मैं अभी दिखाती हूँ आपको कितना कप भर के बिल्कुल पानी निकला हुआ है। तो ये पानी यदि आप निकाल देंगे तो आपका अचार बिल्कुल फर्स्ट क्लास तैयार होगा। तो इस तेल को नॉर्मल हो चुका है। तो इस सारे मसाले को, तेल को यहाँ सब्जी के ऊपर ऐड करेंगे और अच्छे से हाथों से मसल लेते हैं कि सारा मसाला गोभी में, गाजर में, शलजम में, सभी में प्रॉपर तरीके से लग जाए। इसे हाथों से थोड़ा मसलना होगा क्योंकि हाथों से मसलोगे तो बहुत अच्छे से ये सारा मसाला इस पर कवर हो जाएगा। हमारा पानी हमने अलग कर दिया है इसका। तो थोड़ा सा नमक मैंने इसमें इस समय ऐड किया है क्योंकि पानी के साथ थोड़ा नमक कम हो जाता है, तो इसलिए हल्का सा नमक ज़रूर डालिएगा और हाथों की हेल्प से इसे रगड़ते हुए हमें अच्छे से मिक्स करना है। जब अच्छे से मिक्स हो जाए तो एक चम्मच भर के मैंने यहाँ अमचूर लिया है। अमचूर इसमें ज़रूर डालिएगा यदि खट्टा अचार आपको चाहिए कि जो राई की पावर होती है खट्टा करने की, वो अमचूर डालने से और भी ज़्यादा तेज़ी से काम करती है, इसलिए यहाँ अमचूर का मैंने यूज़ किया है। यदि आपको नॉर्मल चाहिए, बहुत ज़्यादा खट्टा नहीं चाहिए, तो आप अमचूर को स्किप कर सकते हैं। किसी भी कांच की बर्नी में या प्लास्टिक के डब्बे में इसे ट्रांसफ़र कर लेते हैं। मेरा फ़र्ज़ बनता है आपको याद दिलाना कि एक लाइक और प्यारा सा कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा कि आपको रेसिपी कैसी लगी है। इसमें हमें बहुत ज़्यादा तेल का यूज़ नहीं करना है। आप देख सकते हैं मैंने आधी कटोरी तेल में इतना सारा अचार डाल के तैयार किया है और इसे चार से पाँच दिन के बाद ये खाने लायक हो जाता है। बहुत ही फर्स्ट क्लास ये अचार बन के तैयार होता है। रेसिपी पसंद आई है तो लाइक शेयर करना बिल्कुल मत भूलेगा। कल फिर मिलती हूँ एक नई रेसिपी के साथ। Thank you.